गुड मॉर्निंग एवरीवन। दोस्तों आज है अक्टूबर 19, 2022 और हम लोग करने वाले हैं the Hindu newspaper के एनालिसिस। मेरा नाम है सितेंद्र चौधरी और आज फिर से आपके लिए कुछ टॉपिक्स लेके आया हूँ। एक बार ब्रीफली देख लेते हैं आज हम लोग कौन-कौन से टॉपिक करने वाले हैं। तो पहला एक छोटा सा टॉपिक रहने वाला है गवर्नर के बारे में, क्योंकि केरला में काफी कंट्रोवर्सी चल रही है। वो कंट्रोवर्सी क्या है थोड़ा सा आपको ये भी बताऊंगा, और गवर्नर की वहाँ पर कुछ पावर्स हैं उसके बारे में भी बात कर सकते हैं। उसके अलावा हमारे पास दूसरा टॉपिक है वो रहने वाला है ISA यानी कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस, इसके बारे में बात करेंगे क्योंकि इंडिया के द्वारा लिया गया एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव है और इसके अंदर कुछ अभी बहुत ही इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हुई हैं, उसके बारे में बात करेंगे। बहुत सारे बच्चों के लिए बिल्कुल नया टॉपिक हो सकता है ये, जिन्होंने पहले इसको नहीं किया है। Giraffe और IUCN के बारे में थोड़ा सा बात करेंगे क्योंकि ये भी एक काफ़ी इंटरेस्टिंग सी न्यूज़ मुझे लगी थी। तो जीएस पेपर 3 में कई बार या Prelims में इस तरह की चीज़ें पूछ लेते हैं जो वो न्यूज़ में रहती हैं, तो यूजुअली इस तरह की न्यूज़ हमारी आंखों के सामने से निकल जाती है, लेकिन अपनी नज़र थोड़ी तेज़ है इसलिए इसको हम लोगों ने पकड़ लिया। खैर GI tag के बारे में थोड़ा सा बात करेंगे, यहाँ पे कुछ डेवलपमेंट हुआ है और Speed of Light के बारे में बात करेंगे। ये आज का बेसिकली एक्सप्लेन्ड सेक्शन है, ज़्यादा थोड़ी सी फिजिक्स इसके अंदर इन्होंने ज़्यादा डाल रखी है, लेकिन कोशिश करूंगा आपको सिंपल लैंग्वेज में बताने की। 1962 war के बारे में एक छोटा सा editorial है, मुझे लगता है कि पिछले 6 महीने में ये सबसे छोटा editorial हम लोग करने वाले हैं, बट थोड़ा सा थॉट प्रोवोकिंग है, तो इसके बारे में हम बात कर सकते हैं। Then we have some MCQs also और कुछ एडिशनल आर्टिकल भी यहाँ पे डाल दिए गए हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले सभी ने video को पहले लाइक करना है, फिर अपनी अटेंडेंस देनी है, ठीक है। नीचे कमेंट सेक्शन में गुड मॉर्निंग, गुड इवनिंग, सलाम, नमस्ते, राम राम, जो भी करना है करिए, लेकिन अटेंडेंस जरूर डालिए। चलिए जी पहले टॉपिक पे बढ़ते हैं। तो मामला बनता है आपका केरला से, और वैसे तो ये गवर्नर आरिफ मोहम्मद खान जी हैं, काफ़ी कंट्रोवर्सी में हमेशा से रहते ही हैं, कभी अच्छी चीज़ों को लेके कभी ख़राब चीज़ों को लेके। और खैर उसमें हम लोग जजमेंट में नहीं जाएंगे, हम लोग सिर्फ बात ये करने वाले हैं कि केरला के सीएम और पिनाराई जी जो हैं और इनके बीच में थोड़ी सी आपस में खींची हुई है बात। मामला ये है कि देखिए जो गवर्नर होते हैं वो बाय डिफॉल्ट वो यूनिवर्सिटी के चांसलर्स होते हैं, ठीक है। और यूनिवर्सिटी के चांसलर्स के पास कुछ पावर होती है कि वहाँ के जो वीसी होते हैं, वाइस चांसलर होते हैं, उनको इलेक्ट करने की, उनको अपॉइंट करने की। तो ये कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा उनको बेसिकली दिया गया है। हालांकि पंछी कमीशन, सच्चर कमेटी, उन्हों सॉरी पंछी कमीशन वगैरह ने कहा है कि उनके पास ये पावर नहीं होनी चाहिए, क्योंकि देखिए एजुकेशन और यूनिवर्सिटीज़ यार वो तो स्टेट का मामला है ना, और गवर्नर तो सेंटर के द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं। तो भाई स्टेट के एजुकेशन डिपार्टमेंट के अंदर कई बार गवर्नर का अनइंटेंशनल और अननेसेसरी वहां पे इंटरफेरेंस होता है जो नहीं होना चाहिए। तो इस बार भी कुछ कुछ ऐसा ही हुआ, जब वीसी के चुनाव हो रहे थे केरला यूनिवर्सिटी के अंदर, तो वहाँ पे आरिफ मोहम्मद जी के द्वारा ये आरोप लगाया गया कि यहाँ पे जो है वो नेपोटिज्म हो रहा है और पिनाराई जी के पर्सनल सेक्रेटरी हैं, उनके कोई रिश्तेदार हैं और उनको जो है वहाँ पे वीसी बनाया गया है। ये बेसिकली प्रपोजल उस समय आया था और जो आ, केरला का एक एजुकेशन बिल भी 2022 में इन्होंने होल्ड पे उसको रख दिया है, उन्होंने पास नहीं होने दिया, यू नो वेरी वेल वो सारी सिचुएशन को। अब मामला यहाँ तक खिंचता चला गया तो उसमें ये हुआ कि वीसी के इलेक्शन के लिए जिन लोगों को आना था वोट वगैरह करने के लिए, उनमें से कुछ लोग तो नॉमिनेटेड थे जो गवर्नर के द्वारा थे, दो लोग, और पंद्रह लोग जो है वो जो उस स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा अपॉइंट किए गए थे। तो ये लोग मीटिंग में आए नहीं तो गवर्नर साहब ने उनको जो है बर्खास्त कर दिया, सस्पेंड कर दिया। तो ये पूरी कंट्रोवर्सी चल रही है और उसमें क्या हुआ, फिर कुछ मिनिस्टर लोगों ने गवर्नर के अगेंस्ट में कुछ बोल दिया। तो पिछले दो तीन दिन पहले जो है गवर्नर साहब ने एक स्टेटमेंट इशू किया था। इन्होंने कहा था कि भाई वो मिनिस्टर्स को उनके पद से नीचे उतार सकते हैं, यानी कि वो मिनिस्टर्स को सस्पेंड कर सकते हैं, मिनिस्टर्स को हटा सकते हैं उनके मिनिस्टर के पद से। ये उन्होंने स्टेटमेंट दिया था। अब पिछली वाली जो कंट्रोवर्सी आपको बताई है मैंने, यूनिवर्सिटी वाली सब भूल जाओ, वो हमारे लिए कोई मैटर नहीं करती है as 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 an example. ये चीज हमारे लिए मैटर मैटर करती है कि भैया जो इन्होंने बयान दिया है क्या उसमें कुछ सच्चाई है क्या? क्या गवर्नर के पास एक्चुअली पावर होती है मिनिस्टर्स को हटाने की? ये यहाँ पे जो है कॉन्स्टिट्यूशनल क्वेश्चन है जो UPSC के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, बाकी कहानी कोई कोई ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं थी। देखिए, अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल 164 क्या कहता है? वो कहता है कि चीफ मिनिस्टर को अपॉइंट किया जाता है बाय गवर्नर। उसके अलावा जो दूसरे मिनिस्टर्स होते हैं चीफ मिनिस्टर के अलावा, उनको भी अपॉइंट किया जाता है by governor on the chief minister's advice. Chief minister जब एडवाइस करते हैं भैया फलाने ढमकाने को मिनिस्टर बना दिया जाए, तो गवर्नर उनको अपॉइंट करते हैं। देखिए गवर्नर का अपॉइंट करने का मतलब ये होता है कि गवर्नर उनको ओथ, शपथ दिलवाते हैं, ये मतलब होता है। मतलब फाइनली उनका जो अपॉइंटमेंट लेटर होता है उसके ऊपर गवर्नर के ही सिग्नेचर होते हैं। यू नो वेरी वेल कि जितनी भी एग्जीक्यूटिव फंक्शंस किए जाते हैं सरकार के द्वारा, अल्टीमेटली सिग्नेचर उसके ऊपर गवर्नर के ही होते हैं, जैसे सेंटर में प्रेसिडेंट के होते हैं, क्योंकि हेड तो प्रेसिडेंट ही होते हैं ना, और यहाँ पे हेड गवर्नर होते हैं। तो चीफ मिनिस्टर को और दूसरे मिनिस्टर को अपॉइंट करने की पावर होती है गवर्नर के पास, लेकिन ये पावर गवर्नर की इंडिपेंडेंट पावर नहीं है भाई साहब। हालांकि ये कहा गया है कि जो भी मिनिस्टर होते हैं वो तब तक ऑफिस में रह सकते हैं जब तक उनको गवर्नर का प्लेजर मिलता है, मतलब गवर्नर जब तक चाहते हैं वो रह सकते हैं। लेकिन यहाँ पे गवर्नर की इंडिपेंडेंट और गवर्नर की इंडिविजुअल मर्जी नहीं चलती है भाई, वो चीफ मिनिस्टर की एड और एडवाइस पे ही किसी मिनिस्टर को हटा सकते हैं, अपने मन से नहीं हटा सकते। सुप्रीम कोर्ट ने भी ये साफ साफ बोल दिया है कि गवर्नर की इंडिपेंडेंट इच्छा क्या है, वो इट डजेंट मैटर।
जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है उसकी एड और एडवाइस गवर्नर के ऊपर मैंडेटरी होती है, उसको पालन करना ही पड़ता है। और किसी भी मिनिस्टर को गवर्नर अपनी मर्जी से ना तो हटा सकते हैं ना ही अपॉइंट कर सकते हैं। भैया वो भी चीफ मिनिस्टर की एडवाइस पे ही हो सकता है। ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल और ये एक सुप्रीम कोर्ट के द्वारा फिक्स गई पोजीशन है, मतलब गवर्नर अपने आप से कुछ नहीं कर सकते। ये है पूरे का पूरा मामला, ठीक है जी। तो जो इन्होंने कहा है आरिफ मोहम्मद जी ने, शायद इन्होंने थोड़ा सा भावनाओं में बह के कह दिया होगा, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन इनको इस तरह की कोई पावर नहीं देता है। चलिए थोड़ा आगे बढ़ते हैं। आगे जो मामला है वो है सोलर अलायंस का। देखिए सोलर अलायंस एक इंटरनेशनल इनिशिएटिव है, बहुत ही जबरदस्त, और ये इंडिया ने ही लिया था। सबसे बड़ी बात, इंडिया ने क्या किया 2016 से थोड़ा पहले बेसिकली हम लोग बात कर रहे हैं, इंडिया ने एक प्रपोजल दिया और वो सबसे पहले प्रपोजल दिया गया था इंडिया अफ्रीका सबमिट के अंदर। उस प्रपोजल में यह कहा गया था कि जो कंट्री जिन्हें हम लोग सनराइज कंट्रीज कहते हैं, यानी कि जो tropical of tropic of Cancer, tropic of Capricorn के बीच में होती हैं ट्रॉपिकल कंट्री, हम इनका एक ग्रुप बनाएंगे क्योंकि यहाँ पे सनलाइट काफी अच्छी होती है, तो यहाँ पे you know solar power को लगाना और सोलर एनर्जी को प्रोड्यूस करना वो काफी सस्ता पड़ता है। तो इंडिया ने ये कहा कि हम इनका एक ग्रुप बनाएंगे और यहाँ से हम लोग बिजली पैदा करेंगे सोलर का यूज करके। अब ये सीधी सी बात है, नॉर्वे में सोलर पावर का यूज थोड़ी ना करोगे, है ना, आप न्यूजीलैंड में थोड़ी ना करोगे, वो वो तो दूर है, वहां पे सनराइज बहुत कम, सनलाइट बहुत कम होती है। तो ये हम लोगों ने पहले ग्रुप बनाया इंडिया अफ्रीका समिट में हमने बातचीत किया। फिर फाइनली जो 2015 में पेरिस कन्वेंशन हुआ था, इंडिया और फ्रांस ने मिलकर इसको जो है लॉन्च किया था। अभी इसके अंदर जो है 121 कंट्रीज हैं। तो ये सब कंट्री क्या करती हैं, ये इन्होंने ग्रुप बना के सोलर पावर को you know promote करने की कोशिश करती हैं, क्योंकि सोलर एक बहुत ही क्लीन, साफ सुथरा, एनवायरमेंटल फ्रेंडली तरीका होता है बिजली पैदा करने का, जिसकी वजह से हमें कोल के ऊपर डिपेंडेंसी नहीं रहनी पड़ती है। तो ये तो पूरे का पूरा मामला आपको समझ में आ गया होगा क्या था, ठीक है। बट सोलर पावर भैया कोई ऐसी वैसी पावर नहीं है कि ऐसे फ्री में पैदा हो जाएगी। उसके लिए आपको चाहिए बहुत सारा रोकड़ा, बहुत सारा पैसा चाहिए होता है, और पैसे के लिए आपको फंडिंग चाहिए होती है, और फंडिंग कहाँ से आएगी, अब ये बहुत बड़ा सवाल है। अभी तक सोलर अलायंस की फैसिलिटीज वगैरह को फंडिंग कहाँ से मिलेगी, इसका कोई प्रॉपर हमारे पास मैकेनिज्म नहीं था। लेकिन अभी जो दिल्ली में मीटिंग हो रही है, हम लोगों ने फाइनली डिसाइड कर लिया है कि पैसा कहाँ से आएगा। तो हम लोगों ने क्या किया, जो इंटरनेशनल सोलर अलायंस की जो जनरल असेंबली है, हाईएस्ट डिसीजन मेकिंग बॉडी होती है, इन्होंने सोलर फैसिलिटी को अप्रूव कर दिया है। दो तरीके से फंडिंग आएगी, पहली आएगी सोलर पेमेंट गारंटी फंड और दूसरा आएगा सोलर इंश्योरेंस फंड। तो यहाँ पे जो भी कंट्री इसमें पार्टिसिपेट करती हैं वो खुद थोड़ा थोड़ा कंट्रीब्यूट करेंगी। उसके अलावा United Nations, IMF, World Bank वो भी यहाँ पे कंट्रीब्यूट करने वाले हैं। और उसके बाद हम लोग अलग अलग कंट्री के अंदर सोलर प्लांट लगाएंगे। हमारी जो यहाँ पे प्रायोरिटी रहने वाली है वो रहने वाली है अफ्रीकन कंट्रीज, जो कि अंडर सर्व्ड हैं, है ना। अफ्रीकन कंट्री के अंदर वैसे भी पावर की काफ़ी कमी है और वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा सनलाइट भी होती है।
वो हमारी प्रायोरिटी यहाँ पे रहने वाली है। इसका मतलब ये है कि हम लोग आने वाले समय में इंडिया की लीडरशिप में हम लोग वहां पे बहुत सारे सोलर पावर प्लांट लगाने वाले हैं। हमारा टारगेट क्या है? हमारा टारगेट है 2030 तक वन ट्रिलियन डॉलर इन्वेस्ट करना different type of projects in the solar power. हालांकि देखने में आपको थोड़ा सा एम्बिशियस लग रहा होगा, but this is the target of us. ठीक है, तो ये है पूरे का पूरा भैया यहाँ पे मामला। ठीक है, थोड़ा इसको पढ़ना चाहो तो आप इसको भी पढ़ सकते हो। ये था थोड़ा सा सोलर अलायंस के बारे में। अब आपको जो है टॉपिक की इंपॉर्टेंस बता देता हूँ कितनी इंपॉर्टेंस है। जब इसको लॉन्च किया गया था तो अगले ही साल 2016 में UPSC ने सवाल यहाँ पे पूछा था। बार आपको बार बार आपको बताता हूँ, अगर क्लाइमेट चेंज, क्लीन एनर्जी इसके रिगार्डिंग कोई भी इनिशिएटिव लिया जाता है दुनिया में, खासकर जहां पे इंडिया एक स्टेक होल्डर होता है, UPSC के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है। 2016 में ही देखो यहाँ पे क्वेश्चन उन्होंने पूछ लिया है। क्वेश्चन को पढ़िए, आराम से ध्यान से पढ़िए, थोड़ा पॉज करिए, कमेंट सेक्शन में आप मुझे इसका आंसर जल्दी से जल्दी बताएंगे। ठीक है जी, चलिए कल भी हम लोगों ने आपसे सवाल पूछा था और with reference to the chemical fertilizer in India consider the following statements. ये 2022, 2020 का UPSC का क्वेश्चन था, तो इसका आंसर आपका हो जाता है 2 एंड 3। बहुत सारे बच्चों ने बहुत सही आंसर दिया आ, और कुछ बच्चों का आंसर गलत भी था। एनीवेज गलत रास्ते से ही हम लोग सही मंजिल तक पहुंच जाते हैं बहुत बार। तो दिस इज द थिंग भैया, जो केमिकल फर्टिलाइजर वगैरह होते हैं वो मार्केट ड्रिवन नहीं होते हैं, उनको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा रेगुलेट किया जाता है, उनके प्राइस को, इवन उनकी कॉम्पोजिशन को भी, क्योंकि बहुत सारा सब्सिडी भी यहाँ पे दी जाती है। तो भैया जब सरकार सब्सिडी देगी तो प्राइस को भी कंट्रोल करेगी, है ना। तो इसलिए हमारा फर्स्ट स्टेटमेंट यहाँ पे इनकरेक्ट हो गया था। चलिए थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। एक छोटा सा टॉपिक है Giraffe को लेके। Giraffe शायद आपने नहीं देखे होंगे, हमारी कंट्री में ज़्यादा Giraffe है भी नहीं। जो थोड़े बहुत Giraffe पाए जाते हैं वो ब्रिटिशर्स लोग इंडिया में लाए थे। मतलब हमारा इंडिया के अंदर जो है नेचुरली हमारे जंगलों में Giraffe नहीं पाए जाते हैं। डेढ़ सौ साल से पह, के पहले के आसपास ब्रिटिशर्स लोग उसको यहाँ पे लेके आए थे अपने मनोरंजन के लिए। अब वो दो कैटेगरी के Giraffe यहाँ पे देखिए, Giraffe लेके तो आए थे, लेकिन Giraffe की हमें अभी तक ये नहीं पता था कि हमारे इंडिया में जो Giraffe हैं वो कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। देखिए Giraffe के वैसे तो चार स्पीसीज होते हैं, लेकिन चार स्पीसीज के अंदर भी छोटे छोटे सब स्पीसीज भी होते हैं। तो हमें अभी तक इनका नहीं पता था, क्योंकि अभी तक हम लोगों ने इनका जो, जो है जीन स्ट्रक्चर वगैरह चेक नहीं किया था, इसका अभी तक हम लोगों ने डीएनए सैंपलिंग नहीं किया था। लेकिन अभी जब हम लोगों ने इनके डीएनए सैंपलिंग किया है तो हमें पता चला है कि भाई ये तो बड़े ही एंडेंजर्ड कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, मतलब बहुत ही वल्नरेबल हैं। अब वो पूरा मामला क्या आपको बता देता हूं। देखिए जो अभी स्टडी किया गया है इंडिया में, इंडिया में लगभग अभी 29 के लगभग Giraffe मिलते हैं, लेकिन ये जंगलों में नहीं है, ये सब कैप्टिविटी में रखे गए हैं। कलकत्ता के जू में रखे गए हैं, मैसूरू, चेन्नई, पटना, गुवाहाटी थोड़े थोड़े करके इधर रखे गए हैं। इंडिया में अभी तक जितनी डीएनए सैंपलिंग हम लोगों ने किया है उसमें यह पाया गया है कि इंडिया के Giraffe दो सब कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। एक है नूबियन Giraffe और दूसरा है रोथ्सचाइल्ड Giraffe। ये नाम आपने याद रखना है। हालांकि Giraffe की दूसरी कैटेगरी भी होती है, लेकिन ये दो कैटेगरी काफी इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि ये दोनों कैटेगरी IUCN की क्रिटिकली एंडेंजर्ड कंडीशन में है। क्रिटिकली एंडेंजर्ड IUCN, इसका मतलब ये है कुल मिला के कि इंडिया के जो Giraffe हैं आने वाले समय में IUCN उनको क्रिटिकली एंडेंजर्ड की कैटेगरी में डाल सकता है। ये थी बस आपकी थोड़ी सी न्यूज। हल्का सा Giraffe के बारे में आपको बेसिक जानकारी दे देता हूं। Giraffe की बेसिकली चार वैरायटी होती है, स्पीसीज होते हैं, Masai Giraffe, northern Giraffe, reticulated Giraffe और सदर्न Giraffe। इंडिया में जो अंग्रेज लेके आए थे, ब्रिटिशर्स लेके आए थे, वो लेके आए थे नदर्न Giraffe, ठीक है। नूबियन Giraffe, अब ये इसकी जो है सब कैटेगरी है, नूबियन Giraffe, कोर्डोफन Giraffe और वेस्ट अफ्रीकन Giraffe, ये नदर्न Giraffe की ही सब स्पीसीज हैं, ठीक है। जबकि जो रोथ्सचाइल्ड Giraffe है वो भी नूबियन Giraffe के जैसा ही होता है और ये दोनों ही क्रिटिकली एंडेंजर्ड हैं IUCN के लिस्ट में। अब आप सोच रहे होंगे सर मैं बार बार IUCN बोल रहा हूँ, ये एक्चुअली बला है क्या? आपको बता देता हूँ, ये एक इंटरनेशनल यूनियन है, ये एक एनजीओ है जो कि नेचर की कंजर्वेशन के लिए काम करता है। अब उसके अंदर एनिमल भी आते हैं, उसके अंदर प्लांट भी आते हैं। और ये लोग क्या, ये बहुत पुरानी संस्था है, ये 1948 में इसका एस्टेब्लिश किया गया था, स्विट्जरलैंड में इसका जो हेडक्वार्टर है, और ये बहुत स्टडीज करती हैं प्लांट्स और एनिमल्स के बारे में। लेकिन 1964 के बाद इन्होंने एक रेड लिस्ट जो है थ्रेटेंड स्पीसीज की जारी करना शुरू किया था, जिसके अंदर एक लिस्ट बनाते हैं, बहुत लंबी चौड़ी लिस्ट होती है, जिसके अंदर इन्होंने बहुत सारी कैटेगरीज को यहाँ पे रखा हुआ है। कैटेगरी आपको बता देता हूँ, extinct, extinct in wild, critically endangered, endangered, vulnerable, near threatened, least concern, data deficient and not evaluated, ठीक है। ये नाइन कैटेगरी होती हैं। कई बार एग्जाम में पूछ लेता है, वो आपको एट देगा, सेवन देगा, सिक्स देगा, तो आप लोग ध्यान देना। These are the nine categories used by IUCN। In category के बेसिस पे वो यहाँ पे क्या करता है, स्पीसीज को जो है वो कैटेगराइज करता है। तो जो एक्सटिंक्ट होते हैं वो तो खत्म हो चुके हैं, मतलब बेसिकली उसमें तो कह ही नहीं सकते आप, जैसे डोडो हो गया, मैमथ हो गया, यू नो डायनासोर्स हो गए, दे आर एक्सटिंक्ट कंप्लीटली। दूसरे होते हैं जो जंगलों में एक्सटिंक्ट होते हैं लेकिन अभी भी कैप्टिविटी में सर्वाइव कर रहे हैं, they are extinct in the wild. ये होते हैं क्रिटिकली एंडेंजर्ड। क्रिटिकली एंडेंजर्ड वो होते हैं जिनकी संख्या बहुत ही कम है, जंगलों में पाई जाती है, अगर हम लोग इसका ध्यान नहीं देंगे तो they can go extinct in the wild. ये सबसे इंपॉर्टेंट कैटेगरी है।
मतलब वो बिल्कुल बॉर्डर के ऊपर खड़े हैं। थोड़ा सा ध्यान आपका हटा तो वो एक्सटिंक्ट वाली कैटेगरी में आ सकते हैं, और एक बार अगर आप एक्सटिंक्ट वाली कैटेगरी में आ जाते हैं तो रिवाइव करने में बहुत समय लग जाता है। तो हमारा जो नूबियन और जो रोथचाइल्ड Giraffe है वो दोनों ही इस कैटेगरी के अंदर यहाँ पे रखे गए हैं। ये थोड़ा सा आपने यहाँ पे ध्यान रखना है IUCN के बारे में, और ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है IUCN वाला, और बार एग्जाम में इसको जो है बार बार पूछा जाता है, तो थोड़ा ध्यान देना आपने, ठीक है। और एक बहुत लंबी चौड़ी लिस्ट भी है, आप उसको याद कर सकते हो, ठीक है। IUCN की वेबसाइट पे जाओगे आपको वहां पे भी मिल जाती है। अगर आप गूगल पे सर्च करोगे तो इंडिया स्पेसिफिक जो स्पीसीज हैं उनकी लिस्ट भी आपको मिल जाती है। ये हर साल अपडेटेड भी होती है, तो थोड़ा सा आप अपने कंटेंट को ऐसे इनरिच कर सकते हो, ठीक है। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आर्टिकल है, वो कहता है ग्रेजिंग एनिमल्स की to long term soil carbon stability. देखिए आपको बताता चलता हूं, जो सोइल है ना उसकी बहुत इंपॉर्टेंस होती है। दुनिया में जितने भी प्लांट्स हैं, समझ रहे हो, दुनिया में जितने भी आ, प्लांट्स हैं, उसके अलावा हमारे जो ओशन बॉडीज वगैरह वो सब रहती हैं, उन सबसे ज्यादा कार्बन हमारी सोइल में स्टोर होती है। ये भी बड़ी इंटरेस्टिंग सी चीज है। तो सोइल जो है वो कार्बन को स्टोर करने का बहुत ही इफेक्टिव तरीका होता है, और सोइल को मेंटेन करने के लिए एक बहुत ही बढ़िया तरीका होता है कि भैया वहां के जो ग्रेजिंग एनिमल्स हैं वो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। ग्रेजिंग एनिमल जैसे हमारा, अब हम मतलब पहाड़ों की अगर बात करें, जैसे स्पीति वैली की बात करें तो जैसे याक होता है, आईबैक्स होता है, ये वहां के हर्बीवोर्स होते हैं जो वहां पे चराए जाते हैं, ठीक है। वहां पे जो बहुत सारी ऐसी नोमैडिक ट्राइब्स होती हैं जिनको चराती हैं, इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है सोइल को मेंटेन करने में। और अगर सोइल सोइल मेंटेन रहेगी तो कार्बन भी प्रॉपर तरीके से मेंटेन रह सकता है। तो फ्यूचर में देखिए हमारा सारा झगड़ा ही कार्बन के पीछे हो रहा है, कार्बन का एमिट कर रहे हैं, क्लाइमेट चेंज हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है, तो soil can be a very important factor है। तो कई बार ऐसा होता है ना, हिमाचल में उत्तराखंड की सरकारें क्या ना ऑर्डर पास कर देती हैं कि भैया आप इस जगह पे जानवरों को नहीं चराओगे, लेकिन ये स्टडी कहती है which is done by CEC और DCCC कि भाई अगर सोइल को मेंटेन करना है, बचाना है, तो उसके लिए ग्रेजिंग जरूरी है, ठीक है। छोटा सा आर्टिकल तो कुछ खास भी नहीं है, बट छोड़ना चाहो तो छोड़ सकते हो, नथिंग इंपॉर्टेंट। चलिए एक बड़ा इंटरेस्टिंग सा आर्टिकल है, यहाँ पे कहता है भैया Japan seeks GI tag for the Nihonshu. ये पूछेगा आपसे एग्जाम में, Nihonshu and alcoholic beverage. Basically ये एक दारू की वैरायटी है, देसी दारू है भाई जापान की, ठीक है। राइस का यूज करके बनाई जाती है, इंडिया में भी तो बनाई जाती है राइस का यूज कर। अगर आप मनाली में जाओगे, पहाड़ों में जाओगे, तो हम हर जगह मोस्टली आपको राइस की बनी हुई दारू देखने को मिलेगी। नॉर्थ ईस्ट में चले जाओगे वहां पे भी बनती है।
दारू को फर्मेंट करके दारू, ब-, राइस को फर्मेंट करके दारू बनाई जाती है। तो ये जो दारू है, मतलब मैं इसका दारू बोलो इसको या वहाँ की लोकल बेवरेज, अल्कोहलिक बेवरेज बोलो, आपकी मर्जी है। इसका नाम है निहोन्सु और जापान में काफ़ी हिस्ट्री है इसके पीछे और जापान में इसकी बहुत रिस्पेक्ट भी है, बहुत ज़्यादा कंज्यूम किया जाता है। ज़्यादातर इसको शादियों में, जब किसी की शादी होती है, मुंडन होता है, फ्यूनरल होता है, फ्यूनरल पे भी लोग दारू पीते हैं वहाँ पे, लेकिन वो उसको सेलिब्रेट करने के लिए नहीं पीते हैं। दुख में भी और सुख में भी भाई वहाँ पे दारू पिया जाता है और वहाँ पे पिया जाता है निहोन्सु। हालांकि लोग डेली लाइफ में भी इसको पीते हैं, बट ज़्यादातर फंक्शंस वगैरह में इसका यूज़ किया जाता है। तो जापान की एम्बेसी, एम्बेसी ने इंडिया में इसको GI tag के लिए इसको एप्लीकेशन डाली है और इसको GI tag मिल भी जाएगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। बस ये थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए। जो इसके लिए इंग्रेडिएंट होता है बनाने के लिए निहोन्सु को, बेसिकली तीन इंग्रेडिएंट होते हैं, ये अपने थोड़ा ध्यान देना है, UPSC में अगर पूछ लिया तो उसने बाई चांस। पहला होता है राइस, दूसरा होता है कोजिकिन, ये एक टाइप का जो है फंगल स्पोर होता है, फंगल होता है जो फर्मेंटेशन में हेल्प करता है, और तीसरा होता है पानी। तो आपने कुछ नहीं करना है, एक बोतल में चावल डालने हैं, ये कोजिकिन डालना है और हल्का सा पानी डालना है। उसके बाद तीन चार हफ्ते के लिए उसको आराम से रखो, उसकी फर्मेंटेशन होती है और उसकी दारू बन जाती है। कितना आसान है, ठीक है। पहले क्या होता था, आ, राजा महाराजा जब जापान में होते थे तो जापान की पूरी इकोनॉमी जो है वो एग्रीकल्चर के ऊपर डिपेंड करती थी, और एग्रीकल्चर मतलब राइस, आज भी राइस बहुत कंज्यूम किया जाता है जापान के अंदर। तो होता क्या था, जब सीजन होता था तो किसान खेती करते थे, जब सीजन नहीं होता था तो उन किसानों को, अ, you know higher कर लिया जाता था निहोन्सु बनाने के लिए। Over a period of time क्या हुआ, वो जो कुछ किसान थे जो ऑफ सीजन दारू बनाते थे, उनके हाथों में भैया एक्सपर्टीज आ गया जबरदस्त वाला, तो इसलिए उसको बड़ा खास माना जाता है इस दारू को। तो देखते हैं GI tag, अ, तो मिलेगा कि इसको नहीं मिलेगा, वैसे मुझे लगता है मिल जाना चाहिए। लेकिन GI tag एक्चुअली होता क्या है? टैग तो बेसिकली आपको पता ही ना, टैग आप जब कपड़े वगैरह खरीदने जाते हो आपके, आपकी टी शर्ट के ऊपर, जीन्स के ऊपर टैग लगा होता है, कंपनी का टैग लगा होता है, तो ये भी एक तरह का टैग ही होता है, एक स्पेशल टैग होता है, इसे GI tag बोलते हैं, ठीक है। इन एक प्रोडक्ट के भी ऊपर लगाओ, जैसे कि आपने कोई शॉल खरीदी GI tag वाली, तो उसके ऊपर टैग लगा होता है कि भैया इसको जियोग्राफिकल इंडिकेटर मिला हुआ है। जियोग्राफिकल मतलब कोई पर्टिकुलर रीजन होता है, पर्टिकुलर एरिया होता है, और वो किसी खास प्रोडक्ट को मिलता है जो कि उस पर्टिकुलर एरिया से बिलोंग करता है, जिसको आप कहीं और नहीं बना सकते। जैसे भैया आप अगर कहेंगे जैसे आगरा का पेट पेड़ा, आ, कहीं का पेठा, कांचीपुरम साड़ियाँ, है ना, अलग-अलग तरह के जीआई इंडिकेटर होते हैं, तो उसको आप उसी जगह से जानते हो। जैसे Chanderi fabric, Mysore silk, Kangra tea, ठीक है, तंजावुर पेंटिंग, इलाहाबाद सुरखा, लखनऊ की जरदोरी, कश्मीर का सैफरॉन, वहां का वॉलनट, ठीक है, ये कुछ जैसे Darjeeling tea, Darjeeling tea India में पहला ऐसा प्रोडक्ट था जिसको GI tag मिला था, 2004 में मिला था शायद, ठीक है। उसके अलावा कई तरह के डिफरेंट टाइप ऑफ राइस है, मिठाइयाँ हैं, है ना, हैंडीक्राफ्ट का सामान होता है जिसका आपको GI tag मिल जाता है। GI tag का मतलब ये है कि भाई ये एरिया इस, ये प्रोडक्ट इस जगह से बिलोंग करता है और कोई और इस प्रोडक्ट को कमर्शियली एक्सप्लोइट नहीं कर सकता, ठीक है। अगर मतलब आप ये समझ लीजिए, अगर तंजावुर पेंटिंग बनेगी तो वो तंजावुर के अंदर ही बनेगी। दिल्ली में आप कोई पेंटिंग को बना के ये नहीं कह सकते कि तंजावुर पेंटिंग है, आप उसका इकोनॉमिकल बेनिफिट नहीं उठा सकते। तो बेसिकली आपको लीगल तौर पे प्रोटेक्शन मिल गया है एक ऑथेंटिसिटी के लिए। ये मतलब होता है GI tag का। आपका प्रोडक्ट की वैल्यू बढ़ेगी, आपके प्रोडक्ट का एक्सपोर्ट बढ़ेगा और आपके प्रोडक्ट की, अ, you know security भी रहेगी। ये होता है GI tag का मतलब। तो हमारे यहाँ पे geographical indicator of the goods registration the protection act 1999 है, वो जिसके तहत काम करता है और इसका हेडक्वार्टर है चेन्नई के अंदर। ये सारी चीजों को कार्रवाई करता है। बस ये थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए था। आपके एरिया में जहां से आप बिलोंग करते हो, जिस स्टेट से बिलोंग करते हो, आप मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में कि वहां पे किस प्रोडक्ट को GI tag मिला हुआ है। और ये इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पर्सपेक्टिव से। देखो UPSC में बार-बार यहाँ से सवाल आया है, 2015 में आया है, 2018 में आया है और आगे भी फ्यूचर में भी आएगा, ठीक है। दो क्वेश्चन आपके लिए देके जा रहा हूँ। हमारे यहाँ पे जो, अ, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन है, बेसिकली उसके अंदर एक अग्रीमेंट होता है, ट्रिप्स बोलते हैं उसको, ठीक है। उसके अंदर भी GI tag को मेंशन किया गया है, तो ये उसी के तहत होता है बेसिकली। और दो, दो सवाल है यहाँ पे, थोड़ा सा बताइए। 2015 में Uh, which of the following has been accorded geographical indicator status, 2015 का क्वेश्चन था, उस साल मैंने भी Prelims दिया था। Banaras brocades and the sari, Rajasthani dal baati churma और तिरुपति लड्डू, ये तीन ऑप्शन आपको दिए गए हैं, कमेंट सेक्शन में बताइए मुझे। और India enacted the geographical indicator goods and registration 1999, comply with the obligation of ILO, IMF, UNTC, TAD और WTO। Comment section में बात करेंगे इसके बारे में। चलिए जी, ठीक है, आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। ये एक एक्सप्लेन सेक्शन है और भैया थोड़ा साइंस और फिजिक्स थोड़ी ज़्यादा है इसमें, हालांकि मैं इतने ज़्यादा अंदर नहीं जाऊंगा। देखिए ये क्या है, ये ब्लैक होल है और लास्ट टू लास्ट ईयर ये 2019 में इसकी फ़ोटो खींची गई थी पहली बार। इससे पहले हमने कभी ब्लैक होल देखा नहीं था एग्जैक्टली। और जब ये पिक्चर क्लिक की तो बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ें निकल के सामने आई। पहली चीज़ तो ये थी कि ब्लैक होल बना कैसे। दोस्तों ब्लैक होल बनता है, ये जो पर्टिकुलर ब्लैक होल बना था वो बना था दो न्यूट्रॉन स्टार के मर्ज होने से, न्यूट्रॉन स्टार के मर्ज होने से बना था। न्यूट्रॉन स्टार क्या होता है? न्यूट्रॉन स्टार एक डाइंग स्टार होता है जो मर रहा होता है। जब आपका स्टार की जितना फ्यूल है वो खत्म हो जाता है, स्टार का फ्यूल क्या होता है? हाइड्रोजन, हीलियम, वो फ्यूल होता है ना, हाइड्रोजन बेसिकली। जब वो फ्यूल खत्म हो जाता है तो आपका स्टार ठंडा पड़ जाता है जी। और जैसे जैसे उसका फ्यूल कंज्यूम होता रहता है वो डेंस होता रहता है। तो जब वो ठंडा हो जाता है तो उसकी डेंसिटी इतनी ज़्यादा हो जाती है, उसका ग्रेविटी इतना ज़्यादा स्ट्रोंग हो जाता है, बहुत ज़्यादा डेंस हो जाता है। वो साइज छोटा हो जाता है लेकिन डेंस बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो उसे कहते हैं न्यूट्रॉन स्टार। और हमारे यूनिवर्स के अंदर बड़ी अजीबोगरीब सी चीज़ होती है कि दो न्यूट्रॉन स्टार जो है आपस में मर्ज कर जाते हैं, और जब इतनी पावरफुल फोर्स मर्ज करती है तो एक ब्लैक होल बन जाता है।
और मजेदार बात यह है कि जब ये ब्लैक होल बनता है तो यहाँ से कुछ लाइट निकलती है, लाइट निकलती है या फिर कुछ आप कहिए इस इंपैक्ट की वजह से कुछ फोर्स वहाँ से रिलीज होता है। और जब ये लाइट निकलती है ना, उसकी स्पीड लाइट से भी ज्यादा होती है। तो कुछ चीज जो यहाँ से स्पार्कल कह सकते हो, एक तरह का कुछ भी यहाँ से निकलता है बेसिकली, उसकी स्पीड लाइट से भी ज्यादा होती है। साइंस ये कहती है यूनिवर्स के अंदर किसी भी चीज की स्पीड लाइट से ज्यादा नहीं हो सकती। साइंस ये कहता है, क्योंकि E is equal to M C square भी तो है। ये अल्बर्ट आइंस्टाइन भी ने भी कहा था, this is the speed of the light and there can be nothing in this universe that can travel faster than the light. But black hole से ऐसा निकलता है। और ऐसी ऑब्जर्वेशन हम लोगों ने किया था, लीगो जो ग्रेविटेशनल वेव को मेजर करने की हमारे पास इंस्ट्रूमेंट है, उन्होंने डिस्कवर किया था कि 2019 में ये जो ब्लैक होल बना था भाई, यहाँ से जो भी कुछ निकल रहा है that is actually higher than the speed of the light. और आप देख सकते हो point nine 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 seven C, C मतलब स्पीड ऑफ लाइट। इनका कहना है कि वो लाइट से कई गुना ज्यादा स्पीड से दौड़ रहा था। कुछ लोगों का कहना है कि भाई ये पॉसिबिलिटी हो सकती है, कुछ लोगों का कहना है कि नहीं, it is just an illusion, it is just an illusion. होता क्या है, मान लो ये कोई ब्लैक होल है और ये हमारी अर्थ है जहाँ से हम लोग इसको ऑब्जर्व कर रहे हैं। अगर यहाँ ब्लैक होल से कुछ भी चीज निकल रही है और हमें लगता है कि इसकी स्पीड जो है, मान लो लाइट ही निकलेगी और क्या निकलेगा, कोई वेव्स निकल सकती है, गामा वेव्स निकल सकती हैं। अगर यहाँ से मान लो गामा वेव्स निकल रही हैं and they are travelling faster than the light, और but this is not possible scientifically, तो इनका ये कहना है कि it is just an illusion. Why? Because this black hole is actually also travelling very very fast. तो एक तो ये ब्लैक होल भी ट्रेवल कर रहा है और इसके अंदर से जो गामा रेज निकल रही हैं वो भी ट्रेवल कर रही हैं, जिसकी वजह से हमें ये लगता है कि इससे जो ये गामा रेज निकल रही हैं वो लाइट की स्पीड से ज्यादा निकल रही हैं। इनका कहना it is just an illusion, actually में इसकी स्पीड लाइट से ज्यादा नहीं है। तो भाई इसके ऊपर अभी एक्सपेरिमेंट होंगे फ्यूचर में, पता लगेगा क्या एक्चुअली ऐसा है, क्या दुनिया में कोई ऐसी रेज भी हैं, वेव्स हैं जो यू नो लाइट की स्पीड से ज्यादा जा सकती हैं। अगर ऐसा हो गया, अगर ऐसे एक्सपेरिमेंट में ट्रूथ मिलता है तो it is going to be very remarkable. और मैं तो ये कहूँगा कि इसमें हमारा फिजिक्स जो है, खासकर क्वांटम फिजिक्स, वो पूरी तरह से चेंज हो सकता है, क्योंकि अभी तक जितनी भी थ्योरीज हैं हमारे पास वो सारी तो इसी चीज़ के ऊपर बेस्ड हैं कि लाइट की स्पीड से ज़्यादा कुछ भी चीज़ ट्रैवल नहीं कर सकती, लेकिन कर रही है तो ये बड़ी कमाल की चीज़ होने वाली है। चलिए थोड़ा सा एक आगे आर्टिकल में बढ़ते हैं और ये आर्टिकल आता है हमारा dire need to talk about 1962। देखिए वही 1965 में इंडिया पाकिस्तान वॉर हुआ था और इंडिया की एक बहुत इंपॉर्टेंट विन हुई थी, यहाँ पे हम लोग जीत गए थे। फिर 1971 के अंदर वॉर हुआ, it was a very decisive win, जिसमें भैया बांग्लादेश को पूरा ही सेपरेट कर दिया गया। That was the birth of the Bangladesh. और इंडिया ने इन दोनों इवेंट को सेलिब्रेट किया लाइक ए गोल्डन जुबली, ठीक है, इसको हम लोगों ने गोल्डन जुबली सेलिब्रेट किया, जो किया भी जाना चाहिए। ये हमारी हिस्ट्री में, हमारे, आ, हमारे, अ, जियोपॉलिटिक्स में कह लो, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मोमेंट है 65 और 71। 1999 भी है बट वो थोड़ा रिसेंट हुआ था। बट हमारे यहाँ पे एक डार्क स्पॉट भी है, वो डार्क स्पॉट है 1962 चाइना इंडिया वॉर, जिसमें India actually lost, unfortunately we lost. और इसको हम लोग कहीं ना कहीं भूलते जा रहे हैं, क्योंकि जब हम लोगों ने 65 71 को सेलिब्रेट किया तो हम लोग 62 को क्यों भूल जाते हैं? हम लोग ये नहीं कह रहे हैं कि इसको सेलिब्रेट करो, ऑफ कोर्स सेलिब्रेट करना भी नहीं चाहिए, लेकिन कम से कम भूलना भी नहीं चाहिए, क्योंकि इतिहास में आपने जो गलतियां करी हैं उसे सीखना चाहिए। तो सो इग्नोर करने से थोड़ी ना सीखोगे भाई। हाँ, अगर आपने जो जीत है जीती है आप सिर्फ उनको ही सेलिब्रेट करते रहोगे तो हो सकता है आपको ओवर कॉन्फिडेंट हो जाओ। तो जो जीत ही आपको हार मिली है, जहां पे आप फेल हुए हो, जहां पे आपकी पॉलिसी उतना डिजायर्ड रिजल्ट नहीं दे पाई है, उसको भी ऑब्जर्व करना जरूरी है, पता लगाना जरूरी है कि क्या गलतियां हमसे हो गई थी। आप एक चीज सोच के देखिए, 62 के वॉर में लगभग 1500 के सोल्जर आसपास हमारे शहीद हुए थे, बहुत सारे सोल्जर वुंडेड भी हुए थे, बहुत सारे सोल्जर हमारे मिसिंग भी हो गए, और 400 के लगभग हमारे जवानों को चाइनीज आर्मी ने पकड़ लिया था, प्रिजन ऑफ वॉर वॉर। अगर आप 62 को इग्नोर कर रहे हो तो कहीं ना कहीं हम इनके बलिदान को भी इग्नोर कर रहे हैं, ऑब्वियस सी बात है। अब भैया 71 65 वालों को तो आप हीरो बना रहे हो, इनका क्या जो 62 के अंदर शहीद हुए थे, इनको तो नहीं भूलना चाहिए ना। तो इस आर्टिकल के अंदर यही कहा गया है कि 1962 को याद करना भी उतना ही जरूरी है जितना 71 और 65 को याद कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। सेलिब्रेट मत करिए लेकिन याद तो करिए। तो उस समय जो 30 दिन, जो इंडिया चाइना जो वॉर हुआ था 62 में, वो 30 दिन तक चला था। और अरुणाचल प्रदेश के अंदर तो भैया 100 किलोमीटर से नीचे ही वो आ गए थे, ठीक है। वो सारे के सारा मामला हुआ अक्साई चीन वगैरह के, जिसके लिए वो लड़ा गया था। अक्साई चीन तो आज भी चाइना के कंट्रोल में है। खैर जब वो यूनिलैटरल सीज फायर हुआ तो दोबारा से अरुणाचल इंडिया को दे दिया गया, लेकिन चाइना चाहता तो अरुणाचल को नहीं भी देता, क्योंकि वो 100 किलोमीटर से ज़्यादा तो अंदर घुस ही गए थे। और ये एक यूनिलैटरल सीज फायर था, चाइना ने खुद अपनी तरफ से किया, हमारी फोर्सेस उनके सामने उतना अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाई। तो हम लोग क्या सीख सकते हैं, क्या ऑब्जर्व कर सकते हैं, ये इन्होंने इस आर्टिकल के अंदर कहा है। क्योंकि जो लिखने वाले हैं भैया ये खुद जो है एयर वाइस मार्शल रहे हैं और सारी ज़िंदगी इन्होंने इसी चीज़ में स्पेंड की है, तो डेफिनेटली इनका पॉइंट ऑफ व्यू सुनना बहुत ज़रूरी है हमारे लिए।
तो इनका यह कहना है कि पहली चीज 1962 के अंदर क्या हुई, हमारा जो इंटरनेशनल जो एक स्टैंडिंग थी हमारे लीडर्स की, हमारी सरकार की, वो कहीं ना कहीं डाउन हुई। देखिए उस समय नेहरू जी थे और उनके जो बहुत सारे लीडर्स थे नेहरू जी के साथ साथ, काफी ज्यादा यू नो हम लोग आइडियलिस्टिक वर्ल्ड में जी रहे थे। इवन इंडिया में कई सारे लीडर ऐसे भी थे, नेहरू जी की कैबिनेट में भी थे, जिनका यह कहना था कि 47 के बाद हम लोगों को इंडियन आर्मी को खत्म कर देना चाहिए। भैया ब्रिटिश तो चले गए, इंडिया तो शांति प्रिय देश है, जिसको चाहिए था उसको पाकिस्तान मिल गया, इंडिया वालों की किसी से कोई दुश्मनी नहीं है, तो आर्मी को खत्म कर दो, ऐसा भी माना जाता था। तो एक आइडियलिस्टिक वर्ल्ड में हम लोग यूटोपिया वर्ल्ड में जी रहे थे और हम लोगों ने चाइना के ऊपर बहुत ज्यादा भरोसा किया। चाइना की जो इंटेंशन थी, हमें लगता था हिंदी चीनी भाई भाई, वो सब आपको अच्छे से पता ही है, ठीक है। तो एक मिसगाइडेड ऑप्टिमिज्म था। तो इससे हमें क्या लेसन लेना चाहिए? इससे हमें ये लेसन लेना चाहिए कि आप अगर किसी कंट्री के बारे में कुछ भी सोचते हो, हो सकता है वो ट्रू नहीं हो। अपने आप को मजबूत करके रखिए बुरे वक्त के लिए। कोई भी परमानेंट दोस्त नहीं होता, कोई भी परमानेंट दुश्मन नहीं होता। एक तो हमें ये सीख यहाँ से सीखनी चाहिए। दूसरी बहुत बड़ी गलती जो हम लोगों ने 1962 में की, वो हम लोगों ने अपनी ही खुद की एयरफोर्स को अंडर एस्टिमेट कर दिया। दोस्तों बड़ी इंटरेस्टिंग सी और बड़ी हैरानी करने वाली बात है कि 62 के वॉर में जहां चाइनीज अपनी एयरफोर्स को यूज कर रहे थे, इंडिया ने अपनी एयरफोर्स को यूज ही नहीं किया। अब क्यों नहीं किया इसके बारे में अलग डिबेट हो सकती है, ठीक है। हमारी स्ट्रेटेजी ठीक नहीं थी, चाइना की इंटेंशन क्या हम लोगों ने अंडर एस्टिमेट कर दिया, लेकिन हम लोगों ने इंडियन एयरफोर्स को अंडर एस्टिमेट किया। अगर हम लोग इंडियन एयरफोर्स करते, यूज करते तो चाइना कभी भी इंडिया के अंदर इतना नहीं घुस पाता था। तो एक तो अपनी फोर्सेस को मजबूत करिए और अपनी फोर्सेस के ऊपर विश्वास रखिए, ये भी यहाँ पे बहुत बड़ी बात है। तीसरी चीज उन्होंने ये कही कि उस समय 62 के टाइम पे पॉलिटिकल क्लास, ब्यूरोक्रेटिक क्लास और मिलिट्री जो लीडर्स हुआ करते थे, जो हमारे ऑफिसर्स हुआ करते थे, उनके बीच में ना प्रॉपर तरीके से सिंक नहीं था। देखिए वैसे 47 में एक वॉर हम लोगों ने लड़ा था डेफिनेटली, आ, लेकिन वो उस तरह का वॉर नहीं था। तो 62 इंडिया के लिए पहला वॉर था एक तरह से, फुल्ली फ्लेज वॉर। तो इनके बीच में सिंक नहीं बन पाया। बहुत बार ऐसा हुआ कि जब मिलिट्री लीडर्स कुछ भी काम करना चाहते थे तो पॉलिटिकल लीडर्स की बहुत ज्यादा इंटरवेंशन हो जाती थी। ऑफिसर कुछ और कह रहे हैं, भाई साहब हमारे लीडर कुछ और कह रहे हैं, तो उनको एक्शन लेने ही नहीं दिया गया। बहुत बार तो ऐसा भी हुआ। लेकिन हमें ये सीखना चाहिए कि भाई पॉलिटिशियंस वो, वो, वो एक्सपर्ट थोड़ी ना है डिफेंस में, तो उनके हाथ में छोड़िए, ठीक है। आप उनके साथ एक ऐसा गाइडिंग फोर्स हो सकते हो, लेकिन उनका काम उनको करने दीजिए। तो ये चीजें हुई।
और जैसे कई सारे बहुत बड़े-बड़े, अ, सोल्जर्स हुए हमारे यहाँ पे, जैसे एक मेजर शैतान सिंह, इनकी कहानी आपने सुनी होगी बहुत बार, ठीक है। तो हमारे जो सोल्जर्स वगैरह जो वहाँ पे हमारे सोल्जर्स जो शहीद हुए थे, उनके कंट्रीब्यूशन को भी हम लोगों को उतनी ही इंपॉर्टेंस देने की जरूरत है जितना हम लोग 71 और 65 वालों को करते हैं ना या 99 वालों को करते हैं। इससे उनका मोरल बढ़ेगा, ठीक है। तो मोरालिटी, मोरालिटी के लिए भी बहुत जरूरी है। तो यही और, और इन्होंने क्या कहा कि भाई कई सारी स्टडीज की गई नाइनटीन 1962 के बाद, जैसे हम लोगों ने एक डिफेंस सर्विस स्टाफ कॉलेज, आ, एक ने एक इन्होंने रिपोर्ट इशू किया था, नेशनल डिफेंस कॉलेज ने एक रिपोर्ट इशू किया था जिसके अंदर इन्होंने ये देखा था कि भाई हमसे क्या गलतियां हुई हैं, क्या गलतियां हुई हैं हमसे, लेकिन वो रिपोर्ट ना सभी कॉन्फिडेंशियल है, अभी तक उन रिपोर्ट को पब्लिक नहीं किया गया। तो भैया क्यों नहीं किया गया? ये डेमोक्रेसी है, चाहे आपसे कोई भी गलती हो गई हो, कितनी बुरी से बुरी, लेकिन पब्लिक के सामने तो आना चाहिए कम से कम, क्योंकि पब्लिक के सामने जब तक नहीं आएगा तो पब्लिक कैसे अकाउंटेबल मानेगी सरकार को। आप लगे फ्यूचर में ऐसी गलतियां कर दी तो क्या करोगे? तो हम लोग एक डेमोक्रेसी हैं, हम लोग ह्यूमन राइट का भी सम्मान करते हैं, सरकार पब्लिक के लिए अकाउंटेबल भी होती है, इसीलिए जनता के सामने ये चीज़ें आनी चाहिए। इस तरह की जो भी रिपोर्ट है, एक बहुत इंपॉर्टेंट रिपोर्ट का नाम दिया जाता है जिसका नाम है हेंडरसन ब्रुक भगत रिपोर्ट। हालांकि ये रिपोर्ट कॉन्फिडेंशियल है, लेकिन इसकी काफ़ी चीज़ें जो है वो लीक बहुत साल पहले ही हो गई थी, जिसमें इन्होंने गवर्नमेंट के अंदर बहुत सारी गलतियां जो हुई हैं सरकार से, उसके बारे में बात किया था। तो बेसिकली इस आर्टिकल में अंदर कुल मिला के बाद में यही कहा गया है कि जो गलती हम लोगों ने 1962 में किया उनसे सीखना चाहिए रादर देन उसको इग्नोर करने की बजाय। चाइना ये करता है, ठीक है, चाइना एक कम्युनिस्ट कंट्री होते हुए भी चाइना ने की जो भी यू नो ओपियम वॉर हुए थे चाइना में, जिसको कहा जाता है सेंचुरी ऑफ ह्यूमिलिएशन, भैया चाइना उसको कभी भूलता नहीं है, ना ही भूलने देता है। चाइना के स्कूल्स में, चाइना के कॉलेजेस में उनके जो सिलेबस वगैरह है वहां पे उस ह्यूमिलिएशन को बार बार याद दिलवाया जाता है बच्चों को कॉलेज में, स्कूल में, कि देखो तुम्हारे साथ ह्यूमिलिएशन किया गया था, तुम्हें उसका बदला लेना है। लेकिन इंडिया में हम लोग अपनी ह्यूमिलिएशन को कह लो या अपनी फेलियर को कह लो याद नहीं करते हैं, which is not a good thing. Failure को याद करो, सीखो, आगे बढ़ो, ठीक है। ये हमारी इंडिविजुअल लाइफ पे भी अप्लाई होता है और ये हमारे as a country collective conscience के ऊपर भी अप्लाई होता है। तो ये था आज का पूरा एडिटोरियल, छोटा सा इंपॉर्टेंट था बातचीत करने के पर्सपेक्टिव से, ठीक है। तो जितना आपको समझ में आया वेल एंड गुड है। उसके अलावा we have some additional article also, थोड़े बहुत आप इसको देख सकते हो, ठीक है। बहुत खास इंपॉर्टेंट नहीं है, रिपीटेड से ही है, इसलिए मैंने इसको इंक्लूड नहीं किया, बट एनीवेज करना चाहो तो इसको कर सकते हो। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही था, छोटा सा एक एनालिसिस था आज का। ज़्यादा टॉपिक मैंने उठाए नहीं, लेकिन जितने उठाए मुझे लगा काफ़ी इंपॉर्टेंट थे। पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, और जो भी आपसे सवाल पूछे जाते हैं Prelims वाले उनका कमेंट सेक्शन में आंसर दें, पार्टिसिपेट करें। आज के लिए इतना ही था। Thank you very much, all the best, जय हिंद।